बिग बॉस OTT3 इस वक्त काफी सुर्खियों में बना हुआ है। इस शो में सबसी ज़्यादा अगर कोई सुर्खियों में बना हुआ है तो वो हैं दो बीबियों वाले यूटूबर अर्मान मलिक। शो में अर्मान मलिक अपनी दोनों पत्नियों पायल मलिक और कृतिका मलिक के साथ आये थे शो के दूसरे हपते ही पायल मलिक शो से आउट हो गई थी शो से बाहर जाते ही पायल लगतार सोसल मीडिया पर ट्रोल की जा रही है फैंस और स्टार्स अर्मान की दो शादी पर कॉमेंट कर उन्हें खरी खोटी सुना रहे हैं ऐसे में पायल और तहल का प्रेंक यानि सनी आरिया की पतनी दिपिका आरिया के बीच का जगड़ा काफी सुर्खियों में बना हुआ है तोनों एक दूसरे पर बयानबाजी करते नजर आ रहे हैं ऐसे में सनी आरिया ने खुद जगड़े के बीच आकर अपनी बात फैंस के सामने रखी है बिग बॉस 17 के कंटेस्टेंट तहल का प्रेंक यानि सनी आरिया का एक वीडियो सामने आया है इस वीडियो में सनी पायल मलिक और अपनी पतनी दिपिका आरिया के जगड़े पर बात करते हुए नजर आ रहे हैं इस वीडियो में सनी कहते हैं कि अगर पायल ये दिपिका की बात को सही से सुनती कि वो किस मुद्दे पर बात उठाना चारही है किस मैटर पर बोल रही है तो बात इतनी बढ़ती ही नहीं दिपिका और मैं एक साथ उनके घर के प्रोग्राम में गए मस्ती का माहल था सब नाच गा रहे थे अगर उस वक्त भी अर्मान पायल को ऐसे स्टेटमेंट दे दे तो हम उस बात का जबाब देंगे कि गलत कह रहे हो आप मीडिया में गलत बात कर रहे हो तो ये सब स्टेटमेंट पर बात उठी है इसके बाद तहल का प्रेंग कहते हैं कि जनता ने भी दिपिका को सपोर्ट किया भारी पैमाने पर दिल्ली से लेकर मुंबई की मीडिया ने उसे सपोर्ट करते वे कहा कि वो सही कह रही है सब ने इस मैटर पर कहा कि लेडी बहुत अच्छी बात कर रही है वहीं तुम क्या कर रहे हो देश में हमारे बच्चे क्या सीखेंगे ये थोड़ी बोला की परिवार बहुत घटिया है गंदा है ये सब बोलकर नाच गा भी रहे हैं अगर ऐसा किया होता तो आप हमें कहें सनी का ये वीडियो काफी पसंद किया जा रहा है लोग सनी की बात से सहमत मजार आ रहे हैं सनी आरिया के इस स्टेट्मेंट पर आपका क्या कहना है कॉमेंट कर हमें जरूर बताएं बॉलिवुड और एंटरेंडमेंट की खबरों के लिए देखते रहे हैं ये एबी भी एंटरेंडमेंट